कानपुर में भू माफियाओं का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है कानपुर प्रेस कलब में प्रेसवारता करते हुए ठाना कल्यानपुर छेतर की मिरजपुर निवासनी रुची गौतम ने पनकी निवासी ओमवीरि सिंग शैलैंड़ बियेंज सिंग और ठाना वे घर पर कबजा कर लिया पिड़ता का कहना है कि इस मामले में कोई कारवाही नहीं की जा रही है हमें कल्यानपुकी रहने वाली हूँ अब भूमाभियाओं ने मेरा घर कबजा कर लिया है बाइस ग्यारा में हमने घर खरीदा था जमीन लिया था इसके बाद बारा पाच दो अजार तेईस में ओमीन सिंग मनोज सिंग और सैलें सिंग उनकी पिता डियन सिंग और कुलिस के हला दिकारी सब मिल गए सीओ एसो चवकी इंचार में खड़े होकर के हमारा घर अड़बवा दिया समान हमारी सम्लोडरों में भर ले गए आज तक मेरी रिपोर्ट नहीं लिखी गई ना मुझे न्याय दिया गया मैं कमिश्णर के आँ जा चुकी आट कारीक में आट पांच में गई मुक्रमंत्री के आँ गई पुलिस कमी मानी देशा अगलग नहीं गई कहीं ऐसा नहीं रखा सब जगे बार बार दोड़ अबॉर्ट लेटने का मामला है और अधित बाज बार महिनों पर अधरीक घड़ में गुष्के मार पीट किया मेरे बाई बतीजों को बगा दिया मैं दलित चमार मेला अकेले हुं मेरे पती ने पच्छी तलाग ले लिए अलग एक ते हैं और मेरे बेटे हैं नहीं मेरे भा स्कान की रिजिस्टी रुषी घौताम के नाम है और हमारे नाम है आपताने उस पंचर से मिलकी है क्योँ नहीं सुन रही है तो भोही जाने हम सबसे रिइस्ट कर 나오ohlा है मुझे लिए दिया जा है सबके पास जा रहे हैं नहीं दाखिल किया गया मेडिया के बादें जा रही हूं कि मुझे निया ओग।